अब आपकी सहर सागर में चत्रपती सिवाजी सुपर स्पेसलेटी हॉस्पिटल एंड ट्रामा सेंटर 24 घंटे आपात कालेइन सुबीदा उपलब्द समस्त बीमारियों से संबंदित विसेसग्यों द्वारा परामर्स एबम आपरेशन तो पतायाद रखें मेडिकल कॉलेज रोड द्वारका बिहार चोरहा सागर मदिप्रदेश बताया जा रहा है कि ट्रेन लपीजी गेस लेकर डिपो के अंदर टेंकर खाली करने जा रही थी इसी बीच मंगलबार की रात यह हास सा घटे थो गया और ट्रेन के बोगी के दो डिब्बे पटरी से उतर गए हाला की गणी मत रही की पटरी से ट्रेन उतनने पर कोई बड़ा हास सा नहीं हुआ ना है कोई रूट पर भावित हुआ बही इस मामले में घटना के सम्मन में पस्चम मद रेलवे के सी पी आरों ने जानकारी देती हुए बताया उस प्राइवेट साइडिंग में घटना हुई है पेट्रोलियम का एक रैक जो कि अनलोड होने के लिए जा रहा था साइडिंग के अंदर मुंबई से आया था यह रही इसका पाच्वा और छट्वा वेगन जो एलपीजी का था लपीजी का वेगन डिरेल हुआ है साइडिंग के अंदर जाते वद और रात में इसको चैक किया गया कोई प्रॉबलम नहीं थी या बात नहीं थी तो फिटनेस का सर्टिटिफिट इश्यो किया मैं प्रॉलियम कोई जो भी चैक के लुबनिय उनके द्वादा देखते हुएиком और इसके बाद नॉर्मาल का कि रात में नहीं होता बता दे कि इस से पहले मयमाय में भी कटनी से सीमेंट भर करा रही हिन मालगाडी के चार डिब्बे पड़री से उतर गए थे जिससे ट्रेनों का परीचालन पूरी तरह बादित हो गया था और दुरगटना ग्रस्त मालगाडी छती ग्रस्त हो गई थी यह मालगाडी छतीस गड़ के बिलासपुर से सीमेंट भर कर आ रही थी तब ही यह हास्सा हो गया था और अब मद्परदेश के जबलपुर में यही एक बड़ा हास्सा सामने आया है जिससे ट्रेन की बोगी के दो डिब्बे पटरी से उतरे हैं सागर एक्सप्रेस ने उचकी ब्यूरो रपोर्ट होटल रुद्र रेसिडेंसी प्योर बेज फैमिली रेस्टूरेंट के साथ ठेहरने की उत्तम वेवस्था एसी नॉन एसी लगजरी रूम उपलब्ध तो जरूर पधारें पता साई खीडा लेधोरा हाट फूर लैंच और रहा नर्सिंग कॉलेज के बाजू में सागर